नमस्कार, स्वागत है आपका India Time 24 news में और मैं आपके साथ ज्योत्सना। भारत के हर गांव में मंदिर है। इन मंदिर में कई बेहद रहस्यमयी मंदिर भी है। इनकी अपनी अलग अलग पहचान है। ऐसे ही एक रहस्यमयी मंदिर madhya pradesh में स्थित है। ratlam jila के माणक में स्थित इस प्राचीन मंदिर का नाम महालक्ष्मी मंदिर है। इस मंदिर में आने वाले हर भक्त की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है और वो malamal हो जाता है। आइए जानते हैं अनेक रहस्यमय से समेटे इस महालक्ष्मी मंदिर के बारे में। इस मंदिर में जो भी भक्त आता है उसको सोने चांदी के सिक्के और गहने दिए जाते हैं और उसे वे अपने घर लेकर जाता है। यहाँ पर हर दिन सैकड़ों भक्त माता के दर्शन के लिए आते हैं। इस मंदिर में भक्त हर दिन करोड़ों रुपए के गहने महालक्ष्मी को चढ़ाते हैं और इसके साथ ही भक्त इस मंदिर में लाखों रुपए दान में देते हैं। इस मंदिर में भक्तों की आस्था बहुत ज्यादा है। इस मंदिर में diwali के मौके पर dhan kuber का दरबार लगता है। इस दौरान महालक्ष्मी मंदिर में दीपोत्सव का आयोजन होता है। ये कार्यक्रम dhanteras से लेके 5 दिनों तक चलता है। मंदिर को फूलों की जगह गहनों और रुपयों को सजाया जाता है। dhan kuber के दरबार में भक्तों को सोने चांदी के गहने और रुपए प्रसाद के रूप में मिलते हैं। अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद जल्द लौटते हैं।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट delhi का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor CM Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। diwali के मौके पर महालक्ष्मी मंदिर भक्तों के लिए 24 घंटे खुला रहता है। कहा जाता है कि dhanteras को कुबेर की पोटली खोल दिया जाता है और यहाँ आने वाले कोई भी भक्त खाली हाथ नहीं जाता है। कई सालों से मंदिर में गहने और रुपए चढ़ाने की परंपरा है। मान्यताओं के मुताबिक पहले राजा अपने राज्य की समृद्धि और सुख शांति के लिए इस मंदिर में गहने और धन चढ़ाते थे। तब से mata mahalaxmi को रुपए और गहने चढ़ाने की परंपरा चली आ रही है। कहते हैं कि ऐसा करने से भक्तों पर माता की कृपा हमेशा बनी रहती है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 news. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।